May I come in sir?
Yes please do.
नमस्ते सर। नमस्ते सर।
नमस्ते, बैठिए।
Thank you sir.
आपने भी मास्क लगा रखा है, हम लोगों ने भी मास्क लगा रखा है, कारण आपको पता ही है।
जी सर। जी सर।
और भी सारे जो उपाय हो सकते हैं, जैसे आपस में दूरी बनाए रखना, सैनिटाइजेशन का प्रयोग करना, और आपकी कुर्सी को दो गज से बहुत ज़्यादा दूर रखा गया है ताकि किसी तरह के संक्रमण का कोई खतरा ना रहे।
जी सर। जी। जी सर। जी सर।
लेकिन बातचीत करते समय हम मास्क हटा देते हैं ताकि बात करने में सुविधा रहे।
जी सर।
अगर आप भी बिना मास्क के ज़्यादा कंफर्टेबल होंगी तो आप भी हटा दीजिए।
जी सर।
कोई सिम्टम कैरी नहीं कर रही हैं आप, सुरक्षित हैं।
नो सर। जी सर।
ठीक है, तो बिना अपना नाम बताए और बिना अपना होम डिस्ट्रिक्ट बताए अपना परिचय कुछ ऐसा दीजिए जिससे इंटरव्यू को कुछ ऐसा आधार मिले आपसे बात करने का।
जी सर। जी सर। सर मैंने ट्वेल्थ गवर्नमेंट स्कूल से किया है। उसके बाद ग्रेजुएशन मैंने गवर्नमेंट कॉलेज से ही मैंने ग्रेजुएशन किया है साइंस में। उसके बाद मैंने पॉलिटिकल साइंस में एमए किया है और पॉलिटिकल साइंस से ही मैं नेट क्वालिफाइड हूँ। और 11 सितंबर 2012 से 2 अक्टूबर 2017 तक मैं टीचिंग प्रोफेशन में ही रही। उसके बाद आरएस 2013 वाले एग्ज़ाम में मैंने कमर्शियल टैक्स डिपार्टमेंट में जेसी जेएसटीओ के रूप में मैं अभी कार्यरत हूँ।
ठीक बात है, तो अभी आप अपनी जॉब से संतुष्ट नहीं हैं?
नहीं सर, संतुष्ट हूँ जो।
आपने जितनी बातें बताई उस बातों में मुझे एक चीज़ नज़र आ रही है कि आप हर एक चीज़ से भागती हुई नज़र आ रही हैं। पहले आपने बीएससी किया, फिर उसके बाद आपने एमए किया, बीएससी के बाद एमएससी जनरली किया जाता है, तो आपने यहाँ पर एक दिखाया कि आप भाग गई यहाँ से और एमए किया आपने, उसके बाद नेट किया जहाँ आप टीचर के लिए एलिजिबल थी, फिर आपने टीचिंग लाइन को भी ज्वाइन किया, फिर आपके बाद आप उसके बाद अभी टैक्स इंस्पेक्टर या टैक्स ऑफिसर के रूप में कार्यरत हैं, फिर उसके बाद आप एक प्रशासनिक सेवा में जाना चाह रही हैं।
जी सर। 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 जी सर।
तो इतनी ज़िंदगी से भाग क्यों रही हैं आप?
सर मैं भाग नहीं रही हूँ। मैं सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊँगी कि मैंने आ, सबसे पहले मैंने आरएस की ही तैयारी ग्रेजुएशन के बाद मैंने डिसाइड किया कि मैं आरएस की ही तैयारी करूँगी और उसी दौरान आरएस की तैयारी के दौरान ही मेरा एक जॉब सिक्योरिटी के लिए मैंने टीच, टीचर का एग्ज़ाम दिया, तो उसमें मेरा सिलेक्शन हो गया और मैंने ज्वाइन कर लिया। क्योंकि यहाँ जो आरएस की जो भर्ती है सर वो बहुत लंबा टाइम लगता है उसमें, तो मुझे लगा कि जॉब के साथ साथ तैयारी करना ज़्यादा उचित रहेगा। और सर मेरा टारगेट प्रशासनिक सेवा में मतलब उच्च स्थान प्राप्त करना है, उसी के अकॉर्डिंग मैं अभी तक पढ़ रही हूँ सर।
तो फिर आपने आईएएस की परीक्षा क्यों नहीं दी जब इतना ही प्रशासन में उच्च स्थान को प्राप्त करना है? आपने दिया है परीक्षा दी है?
नहीं सर, यूपीएससी नहीं दिया मैंने।
क्यों?
उससे ऊंचा प्रशासन तो मेरे ख्याल से आरएस नहीं देगा आपको।
नहीं सर, इस स्टेट का ही दिया है मैंने, आर एस का ही टारगेट डिसाइड किया था सर।
तो राजस्थान से बाहर आप निकलना नहीं चाह रही हैं?
No sir.
Rajasthan से इतना लगाव है?
जी सर।
क्या कारण है राजस्थान से लगाव का? ऐसी चीज, ऐसी कौन कौन सी चीज़ें हैं राजस्थान में जो आपके लगाव का कारण है?
सर राज
एक तो आपका परिवार है, दूसरा
परिवार है सर, दूसरा राजस्थान की जो कल्चर है सर वो भी जानी पहचानी सी है, तो कल्चर के साथ भी एक लगाव है और राजस्थान का जो पूरा एरिया है वो देखा हुआ है, तो वहाँ जॉब करने भी जॉब करने में भी सर दिक्कत नहीं होगी, तो ये कुछ कारण है।
तो कुल मिला के आप कंफर्ट जोन से बाहर निकलने के आदी नहीं है, आप अपने कंफर्ट जोन में ही रहना चाहते हैं।
जी सर।
लेकिन नौकरी करते समय तो कई बार आपको कंफर्ट जोन से बाहर जाना पड़ेगा, फिर आप कैसे करिएगा मैनेज?
नहीं सर, मैनेज हो जाता है सर। अभी टीचिंग लाइन में रहते हुए भी मेरी जॉब राजस्थान में कई जगह लगी, तो मैंने वहाँ एडजस्ट किया ही ना सर।
ठीक है सर।
सरिता,
जी सर।
आप बॉटनी, जूलॉजी और केमिस्ट्री स्टूडेंट रही हैं, तो मुझे बताइए लॉ ऑफ सेग्रीगेशन क्या होता है?
जी सर। लॉ लॉ
सेग्रीगेशन, पृथक्करण का नियम, कभी सुना इसका नाम?
सॉरी सर. सर सुना हुआ तो है, लेकिन अब ग्रेजुएशन करे बहुत टाइम हो गया तो मेरे को रिकॉल नहीं हो।
बहुत टाइम, कितना टाइम हो गया है?
सर मैंने ग्रेजुएशन 2010 में कर लिया, उसके बाद फिर मैंने आरएस की तैयारी ही कर रही हूँ।
मेंडल ने अपने प्रयोग कौन सी फसल पर स्थापित किए थे?
सर मटर पे किया था उन्होंने।
ऐसा क्यों किया उसने, मटर को ही क्यों चुना?
Sorry sir.
Economic botany क्या होती है?
Sorry sir.
यानी कि साइंस वाला सेगमेंट हटा दें।
जी सर।
हम्म, चलिए, गुजराल जो आपका सिद्धांत है वो क्या है और वर्तमान में इसके क्या औचित्य रह गए हैं?
जी सर। जी सर। सर हमारे जो पीएम थे 1997 में गुजराल जी, उन्होंने पड़ोसी देशों के साथ संबंध सुधारने के लिए गुजरात गुजराल सिद्धांत प्रतिपादित किया था और उसके तहत जितने भी भारत के जो पड़ोसी देश हैं उनके साथ उन्होंने संबंध सुधारे थे। और अभी पीएम मोदी जी साहब भी नेबर फर्स्ट पे ही काम कर रहे हैं। और जैसे अपनी वो 2014 में जब इलेक्ट होके आए थे उसके बाद वो भूटान की यात्रा की और बांग्लादेश को भी वो हेल्प कर रहा है, श्रीलंका।
ठीक बात। प्राचीन भारत में हम देखते हैं कि स्थानीय प्रशासन पे भी जोर दिया गया था कुछ लोगों के द्वारा, कुछ राजाओं के द्वारा।
जी सर। जी जी सर।
तो पंचायती राज क्या उसी संदर्भ में देखा जा रहा है या उससे कुछ भिन्न है ये?
सर पंचायती राज जो 1882 में लॉर्ड रिपन के टाइम जब आया था स्थानीय स्वशासन, उससे उससे मिलता जुलता ही है सर।
ठीक है, क्या दोनों में कुछ डिफरेंस भी है?
सॉरी
ओके, ये बताइए कि अलवर के अंदर ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री का इतना डेवलपमेंट होने का क्या कारण है, रीज़न क्या है?
सर। सबसे पहला तो कारण है कि जो ऑटोमोबाइल का जो हब है वो मेनली अलवर में भिवाड़ी, खुसखेड़ा और टपुकड़ा के आसपास है। तो ये इसका जो सिचुएशन है, भौगोलिक अवस्थिति है उस जगह की, वो एनसीआर के नज़दीक है और एक मेन रीज़न सर इसका यही है।
उदासीनीकरण क्या चीज़ होती है?
Sorry sir.
Sir.
आप कमर्शियल टैक्स में रहे ना?
जी सर।
टैक्स, सेस और सरचार्ज, ये तीन चीज़ें होती हैं।
जी सर। जी सर।
क्या डिफरेंस क्या है इन तीनों चीज़ों में?
सर जो सेस होता है वो किसी विशेष उद्देश्य के लिए जा लगाया जाता है सेस, और सरचार्ज का भी वो भी वो किसी सॉरी सर।
ठीक है। आ, सेस और सरचार्ज की हम बात ही कर लेते हैं।
जी सर।
क्या राज्य सरकार भी लगा सकती है?
जी सर।
कोई ऐसा बताएंगे आप राजस्थान में जो सरकार वसूल रही हो सेस के माध्यम से?
नो सर।
आप टैक्स डिपार्टमेंट में रहे हैं।
जी सर, अभी जीएसटी।
अच्छा, कमर्शियल टैक्स में, अच्छा जीएसटी में आप काम कर रहे हैं, ठीक है ना?
जी सर।
एवी बिल जो होता है उसकी आ, काम कैसे करता है ई वे बिल?
जी सर, जी सर। सर ये एक इलेक्ट्रॉनिक दस्तावेज है जिसके दो पार्ट होते हैं, और ये जो एक स्टेट से दूसरे स्टेट जब गुड्स की सप्लाई होती है तो इसको सप्लायर को जो ट्रांसपोर्टर होता है वो इसको जनरेट करता है।
ठीक है,
उसमें उस व्हीकल का नंबर होता है, उस डेस्टिनेशन का होता है कि कहाँ माल जाना है, और गुड्स का टाइप होता है इसमें कि कौन।
ठीक। कितने हज़ार का माल होना चाहिए, कितने लाख का माल होना चाहिए जो ई वे बिल अनिवार्य है?
सर वो पचास हज़ार का तक की लिमिट
और ई वे बिल वैलिड कब तक रहता है?
सर ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए।
ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए। मान लेते हैं कि अगर दिल्ली से तमिलनाडु के लिए कोई ट्रक जा रहा है तो उसके लिए हर रोज़ एक नया ई वे बिल जारी किया जाएगा या एक ही ई वे बिल काफ़ी रहेगा?
सर एक ही ई वे बिल काफ़ी रहेगा उसके लिए। एक
अभी आपने कहा कि ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए वैलिड रहता है।
नहीं, twenty four, sorry sir, twenty four hours के लिए नहीं होता, वो एक लिमिट होती है, टाइम टाइम लिमिट उसमें लिखा होता है।
जी जी।
आ, कम दूरी के लिए कम टाइम होता है, ज़्यादा दूरी के लिए ज़्यादा टाइम होता है सर।
हमने क्या देखा है कि राजस्थान में खासकर, जो कि इतने राज्यों के साथ सीमाएं छूती हैं, उसकी पेट्रोल और शराब की तस्करी बहुत ज़्यादा होती है।
जी सर।
कंजम्पशन ऑफ अल्कोहल और पेट्रोल अभी भी जीएसटी में शामिल नहीं किए गए।
जी नहीं की सर।
ऐसे कारण बताइए और ऐसे प्रावधान बताइए इनकी तस्करी को रोका जा सके और सरकार अभी तक वो नहीं कर रही है।
सर एक तो जो तस्करी जो राजस्थान बॉर्डर से जो हो रही है उसका
खासकर हम हरियाणा से देखते हैं कि शराब की तस्करी बहुत ज़्यादा होती है, पेट्रोल की तस्करी बहुत ज़्यादा होती है,
तो सर पेट्रोल का जो वहाँ जो हरियाणा गवर्नमेंट जो टैक्स लगाती है वो कम है और राजस्थान गवर्नमेंट का ज़्यादा है, तो वहाँ हरे तस्करी हो रही है कि वहाँ महंगा है।
तभी तस्करी हो रही है। स्वाभाविक सी बात है, वहाँ सस्ता है या महंगा है। तस्करी तभी होती है कि जब एक राज्य में सस्ता एक राज्य में महंगा हो।
जी सर।
तो ऐसा कोई प्रावधान कर चोरी को रोकने के लिए राजस्थान सरकार अपना सकती है और आपको लगता है कि टैक्स ऑफिसर होने के नाते अपनाया जा, जा सकता है और इसे लागू करके यहाँ पर तस्करी रोकी जा सकती है।
जी सर, जो वैट की जो टैक्स रेट है उसको सर प्रासंगिक किया किया जा सकता है राजस्थान गवर्नमेंट के थ्रू, और ये मेन तो यही कर सकती है सर।
क्या जीएसटी में शामिल करना भी एक सुझाव रहेगा?
जीएसटी में शामिल करना भी सर कर सकते हैं इसको। तो उससे
तो राजस्थान सरकार ही विरोधी रही है हमेशा से पेट्रोल और शराब को जीएसटी में शामिल करने के लिए।
सर इसका रेवेन्यू का बड़ा आधार है सर। राजस्थान गवर्नमेंट को लीकर से और पेट्रोलियम जो प्रोडक्ट हैं उनसे बड़ा रेवेन्यू मिलता है, तो इसलिए वो विरोध करती है।
घटते हुए क्रम में सरकार के राजस्व के, राजस्थान सरकार के राजस्व के टैक्स का जो प्रावधान है वो बताइए कौन कौन से हैं?
सर अल्कोहल एक सर एसजीएसटी तो है ही, एसजीएसटी सबसे बड़ा पार्ट होता है, और उसके बाद ये लीकर पे जो टैक्स है, फिर पेट्रोलियम पदार्थ है, फिर वो
पहले लीकर आएगा फिर पेट्रोल आएगा, या पहले पेट्रोल है फिर लीकर?
सर लीकर आएगा।
पहले लीकर है, ठीक, फिर?
जी सर। फिर पेट्रोलियम पदार्थ है, और उसके बाद सर ये जो रजिस्ट कैपिटल का जो रजिस्ट्री होती है, इससे बड़ा रेवेन्यू मिलता है। मेन यही है
ठीक है सर।
अभी हाल ही में ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स जारी किया गया, इसमें भारत की क्या पोजीशन है?
सर। जी सर। सर 131 रैंक प्राप्त हुई है भारत को।
131 हुई है या 140 हुई है?
सॉरी सर,
कौन जारी करता है इसको?
W W E F world economic forum.
क्या है? अच्छा, पहले नंबर पे कौन है?
सॉरी सर, रिकॉल नहीं हो।
ठीक बात है। ये बताइए कि आपको कुकिंग पसंद है ना?
जी सर।
किस तरह की कुकिंग करती हैं आप? एक तो सामान्य घरों में किया जाता है,
सर हाँ, जो सर एक तो ड्यूटी की तरह सुबह शाम खाना बनाना ही होता है सर, लेकिन जब मैं फ्री होती हूँ तो इसको मैं हॉबी की तरह यूज़ करती हूँ। जैसे किसी को इनवाइट करना है, फ्रेंड्स के साथ, फ्रेंड्स के साथ उन
तो तब आप कौन कौन से स्पेशल डिशेस बना लेती हैं जो सामान्य दिनों में नहीं बन पाता है?
जी सर, मैं जब किसी को इनवाइट करती हूँ तो मैं या तो उनसे पूछ लेती हूँ, जो उनके पसंद का मैं खाना बना लेती हूँ। जैसे ट्रेडिशनल खाना होता है, हाँ, राजस्थान का दाल बाटी चूरमा बना लेती हूँ, या बच्चों से पूछ के सर सब पिज़्ज़ा, बर्गर, चाउमीन ये सब भी मैं बना लेती हूँ।
हमारे रोज़मर्रा के भोजन में राजस्थान के कौन कौन से मसाले यूज़ किए जाते हैं जो जिनका प्रोडक्शन राजस्थान में ही होता है?
सर जीरा है एक तो मेनली, मुख्य रूप से तो सर जीरा है और मेथी है, मेथी दाना जो है।
ठीक है, और मिर्च नहीं होती?
मिर्च होती है सर मथानिया में मिर्ची हो।
अच्छा, सरसों तेल को मसालों में रखा जाएगा?
सर सरसों के तेल में सब्जी बनाते हैं तो मसाला नहीं बोलेंगे, वो ऑयल है सर।
मतलब मसालों में तो नहीं रखा जाएगा ना उसको?
मसाले के रूप में सर सरसों का जो दाना होता है उसको मसाले में यूज़ करते हैं।
अच्छा, तो राजस्थान में प्रोडक्शन तो होता ही है उसका।
जी सर,
सबसे अधिक प्रोडक्शन कहाँ होता है देश भर में? राजस्थान में।
सरसों का होता है सर, और अलवर में मेन होता है।
अच्छा, अलवर में कोई संस्थान भी है इसके लिए
अलवर में सर भरतपुर में है सेवर, सेवर है सर, राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र सेवर भरतपुर।
या भरतपुर में? कौन सा कौन सा संस्थान है? अच्छा, ठीक है। और ये बताइए कि राजस्थान में दूसरी कौन कौन सी प्रमुख फसलें हैं जो देश में नंबर एक उत्पादन में हो?
सर बाजरा है जो पश्चिमी राजस्थान में होता है, और इधर पूर्वी राजस्थान में सर गेहूं का उत्पादन होता है।
हम्म,
जो होता है सर, सरसों और ज्वार, बाजरा सर, यही है मेन। हनुमानगढ़ साइड सर वो होता है, चना भी होता है श्री गंगानगर हनुमानगढ़ में।
अच्छा ये बताइए, मान लीजिए कि आपके यहाँ डब्ल्यू एच ओ का कोई अधिकारी आने वाला, आप एक अधिकारी हैं और आपके यहाँ डब्ल्यू एच ओ का कोई अधिकारी आने वाला है, वह आपके डिपार्टमेंट को कुछ ग्रांट देना चाह रहे हैं, अनुदान देना चाह रहे हैं, लेकिन उनकी शर्तें हैं कि आप कुछ क्राइटेरिया को फुलफिल करें।
जी सर। जी सर। जी सर।
वह क्राइटेरिया कुल मिला के पंद्रह है, जिसमें से नौ क्राइटेरिया आप फुलफिल ऑलरेडी कर रहे हैं, छः क्राइटेरिया आप फुलफिल नहीं कर रहे हैं।
जी सर। जी सर। जी सर।
आपके ऊपर के अधिकारी का आपके पास फ़ोन आता है, ग्रांट बहुत बड़ा है, उनका आता है कि देखो ये आपके ही हाथ में है, ये छः कर लीजिए, जो गड़बड़ियाँ हैं इसको आप केवल उनको कागज़ में दिखा लीजिए, हम लोग इसको ठीक कर देंगे बाद में, जो मानक है उसको कर लेंगे ताकि हमें ग्रांट मिल जाए।
जी सर। हम्म। जी सर।
आप क्या करेंगे ऐसी स्थिति में?
सर पहले तो मैं सीनियर का सीनियर बॉस का जब फ़ोन आता है उसके बाद मैं अपने सबॉर्डिनेट हैं उनसे मैं पूरा क्लियर करूँगी कि क्या क्या हमारे जो वो छः जो पेंडिंग बता रहे हैं उसमें हमारी क्या स्थिति है, और फिर फुलफिल नहीं है तो सर मैं उनको अपने बॉस को बताऊंगी कि सर बहुत एकदम तो नहीं किया जा सकता, स्टेप बाय स्टेप इसमें सुधार हो।
वो फुलफिल नहीं है आपका, वो करने में कुछ नहीं है, बस आपको टिक लगाना है कि हाँ ठीक है फुलफिल है, उसका कोई क्रॉस चेकिंग नहीं है।
फिर भी सर क्रॉस चेकिंग तो नहीं,
इससे बहुत बड़ा ग्रांट मिलेगा, उस ग्रांट से आप अपने इलाके को सर्व कर सकती हैं और जिससे उनका स्तर बहुत बेहतर हो जाएगा लोगों का।
तो सर तो सर मैं इसमें स्टेप बाय स्टेप करके उनको मैं इंटीमेट कर दूंगी, स्थिति ऐसी ऐसी है, मैं अपने सीनियर को बता दूंगी।
फाइनली आप करेंगे कि नहीं करेंगे?
सर मैं अपने सीनियर को सारी स्थिति को क्लियर करके,
वो सीनियर को तो पता है, तभी ऑब्वियसली वो आपको कह रहे हैं और रिक्वेस्टिव मोड में ही कह रहे हैं कि देखिए कर लीजिए, इससे हम ही लोगों को फ़ायदा है, इसमें कुछ गलत नहीं है।
लेकिन सर फिर भी रूल के
आपको केवल ना को हाँ में कहना है,
सर मैं हाँ तो नहीं कहूँगी, जो सर चीज़ों को सुधारने के बाद हम उनको समझा सकते हैं ना।
तो फिर ग्रांट नहीं मिलेगा। तो फिर आप, आप आपके अनुसार डब्ल्यू एच ओ तो आएगा नहीं, बार बार हमेशा तो ग्रांट लेके आएगा नहीं,
सर जब हम उस जो पेंडिंग जो है उनको हम एक टाइम पीरियड के बाद सुधार लेंगे
अचानक अचानक से नहीं सुधरेगा और उतना टाइम उनके पास है नहीं,
तो सर वो फिर आ जाएंगे सर।
नहीं आएंगे।
मतलब तो सर मैं गलत स्थिति में तो नहीं नहीं कर सकती ना सर।
तो उसकी वजह से आसपास के लोगों को जो इतना अपॉर्चुनिटी मिलेगा और बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी, तो आप नहीं चाहती हैं कि लोगों तक,
सर मैं चाहती हूँ लेकिन मैं गलत तो नहीं करूँगी ना, जो रूल नहीं करूँगी
मतलब नहीं करेंगे फाइनली, आप ग्रांट को वापस लौटवा देंगे।
सर, रूल के अकॉर्डिंग ही होना।
ठीक है, आपसे बातचीत करके अच्छा लगा, आप जा सकती हैं, आपका इंटरव्यू हो गया।
Thank you thank you sir.
बैठिए सरिता। इंटरव्यू तो आपने आरएस में पहले भी दिया हुआ है, तो कैसा अनुभव रहा था वहाँ पे?
जी सर।
कितने मार्क्स आए थे लास्ट टाइम जब आपका सिलेक्शन हुआ था?
सेवेंटी फाइव आए थे सर।
बहुत अच्छे नंबर हैं। मेंस मतलब थोड़ा सा कमज़ोर रह गया था।
जी सर।
इस बार मेंस कैसा हुआ है?
सर अच्छा हुआ है,
अच्छा हुआ है, तो उम्मीद करें कि 75 प्लस ही नंबर आएगा इंटरव्यू में भी और अच्छे रैंक आएंगे।
ऐसा सोच तो रही हूँ सर।
नहीं ठीक है, सोच ही नहीं रही हैं आप, एफर्ट भी आपने डाला हुआ है और ये अच्छी बात है। गुड।
Thank you sir.
तो कहाँ कहाँ आपको कमियाँ कहीं लगी?
जी सर।
एक अधिकारी को अगर अपने में कमी लगे तो ये सबसे बड़ी उपलब्धि होती है उसकी। कहाँ कमी लगी आपको?
सर मुझे एक तो जो सर ने मेरे से क्वेश्चन पूछा था सेस और वो सरचार्ज, वो बहुत ही बेसिक क्वेश्चन था जो मैंने पहले पढ़ा था, लेकिन अभी मेरे माइंड से स्किप हो गया था।
टैक्स, हाँ ठीक बात है।
और टैक्सेशन का जो सर ने मेरे से जो क्वेश्चन पूछे उनके जो मैं आंसर नहीं दे पाई, उसके लिए मुझे लगा कि मुझे और करनी है तैयारी। और सर ने मेरे से साइंस के क्वेश्चन पूछे थे, तो सर साइंस का मेरा अभी प्लानिंग ये है कि मैं वहाँ भी सॉरी बोल के साइंस को मैं, क्योंकि सर सॉरी की प्लानिंग सर मैंने इसलिए की कि पढ़ने के लिए मेरे पास अभी टीचिंग का भी है, जीएसटी का भी है और करंट मुद्दे भी हैं, राजस्थान का भी पढ़ना है, नौकरी का भी करना है।
सॉरी की प्लानिंग है आपकी, नौकरी भी है।
तो मैंने ये सोचा कि मैं साइंस पढ़ने लगूंगी तो मुझे बहुत टाइम लगेगा।
चलिए, वहाँ पर सॉरी आपकी क्षम्य होगी, इसलिए क्षम्य होगी कि वो साइंस वाले दौर से आप सात आठ साल पहले ही निकल चुकी हैं, ग्यारह साल हो गए।
हाँ, इसलिए सर मैं उसको अभी पढ़ना भी नहीं चाह रही हूँ कि मैं उसको वापस से पूरा रिवाइज करूँ।
नहीं ठीक है, लेकिन सॉरी की इतनी लंबी प्लानिंग मैं पहली बार सुन रहा हूँ कि <laughs> ठीक बात है, अच्छी बात है। ये भी एक प्लानिंग का तरीका ये प्रशासन का है ना, कहाँ पे हाथ जोड़ना है, कहाँ पर हाथ उठाना है।
लेकिन सर अब इतना सिलेबस केमिस्ट्री बॉटनी जूलॉजी पढ़ना पॉसिबल नहीं है।
नहीं ठीक है, ठीक है, रणनीतिक रूप से आप एकदम सही हैं।
जी सर।
हालांकि एक आध क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं साइंस के, और ऐसा भी नहीं है कि साइंस के क्वेश्चन अगर आप नहीं बता पाती हैं क्योंकि प्रोफाइल आपका चेंज हो चुका है, तो प्रोफाइल वाले क्वेश्चन नहीं बता पाना ज़्यादा घातक है बजाय कि दस बारह साल पहले की चीज़ों को नहीं बता पाना।
हम्म। जी सर। जी
इसमें कहीं से कोई अपराध बोध मन में लाने की ज़रूरत नहीं है और ये कोई गुनाह नहीं है।
जी सर। जी सर।
ऐसे बहुत सारे प्रश्न होंगे जिनके उत्तर आपको नहीं पता होंगे, ठीक है ना।
जी सर।
देखिए, हम लोग बेसिक जो बातें करें कि आपकी नॉन वर्बल एंड पे अगर बात करें तो आपकी एंट्री, आपकी जो ग्रीटिंग है, बैठने का तरीका है, इंटरव्यू के बाद जाने का तरीका है, ये सब एक ऑफिसर की जैसी होनी चाहिए वैसी है।
जी सर।
उसकी दो वजह है, एक तो आपका व्यक्तित्व ऐसा है और दूसरा आप मेरे ख्याल से जॉब में कब से हैं? 2019 से हैं इस जॉब में
इस जॉब में मैं 2017 से हूँ सर।
सत्रह से हैं, तो चार साल का जो अनुभव है यह भी व्यक्ति को बहुत निखार देता है।
जी सर। जी सर।
तो ये दोनों कारण है जो आप पूरी तरह से एक अधिकारी के रूप में सटीक बैठती हैं, तो वहाँ पर कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। आपका बोलने का लहजा, बोलने का टोन, बोलने में जितना आदर होना चाहिए वो आदर सम्मान सब कुछ आप पर्याप्त दे रही हैं।
जी सर।
मेरे ख्याल से वो अपने एरिया में लोकप्रिय अधिकारी के रूप में भी जानी जाती होंगी।
जैसे कुछ अधिकारी तो होंगे कि होते हैं ना कि जिनसे बात करने में लोगों को डर लगता है, आपकी छवि कम से कम वैसे नहीं होगी, मैं उम्मीद करता हूँ।
जी जी सर।
लेकिन एक दो जगह थोड़ा सा मुझे लगा कि आप और बेहतर आंसर देती तो अच्छा लगता।
जैसे सर।
जैसे कि आईएएस की परीक्षा मैंने इसलिए नहीं दी क्योंकि राजस्थान से बाहर नहीं निकलना चाह रही थी।
तो सर मेरे पास कुछ आंसर आंसर ही नहीं था सर, वो तो मैं बोलने के लिए बोल रही थी।
आप खुद सोच के देखिए।
क्योंकि मैं सर सच तो ये है कि आईएएस का मेरी जब मैंने तैयारी शुरू करी थी उस टाइम में मैं मेरी शादी हो गई थी और मेरे लिए शायद आईएएस की तैयारी करना मतलब वो टाइम पता नहीं कुछ।
तो एग्जैक्टली यही बताइए कि सर आईएएस के बारे में हमने सोचा था, उसके बाद शादी हो गई, जब शादी हो गई तो और भी और भी जिम्मेदारियां हमारे ऊपर आ गई।
तो फिर सर वो लेकिन सर वो ये क्यों बोलेंगे कि फिर तुम आरएस की भी तो तैयारी कर रही हो।
तो आरएस का जब हमारा परिवार एक सेटल हो गया, क्योंकि नई शादी में अंडरस्टैंडिंग बनानी होती है, दो परिवारों का मिलन होता है, उस परिवार में अपनी जगह बनानी होती है और हमारा समाज वैसे ही है, तो थोड़ा सा वक्त लगा।
जी
और जैसे ही वक्त लगा फिर हमने भी समझाया अपने घर वालों को, वे लोग तैयार हुए, तो हमें लगा कि इसी एरिया में रह के सर्व करना ज़्यादा बेहतर है कि परिवार से अलग नहीं होना पड़े, बजाय इसके कि राजस्थान से बाहर ही नहीं जाना चाहती हूँ, जबकि झूठ है, है ना?
ज़्यादा बेहतर। Thank you sir. झूठ था सर।
<laughs> तो झूठ क्यों बोलना है? ठीक। दूसरा, तीसरा चीज़ ये है कि आपने एक बार फिर बोला कि कंफर्ट जोन से मैं बाहर नहीं निकलना चाह रही। ये सारी चीज़ें आपके लिए बहुत घातक हैं, मतलब कि क्योंकि एक अधिकारी के रूप में तो आपको हो सकता है रात में जाना पड़े, पुलिस ऑफिसर अगर आप बन गई तो आपको रात में निकलना पड़े, बच्चा रो रहा है लेकिन उसको छोड़ के ड्यूटी निभानी पड़े, जिम्मेदारियां आती है ना, अभी भी आती होंगी आपके ऊपर।
ठीक है सर। जी सर। जी सर। और नहीं सर अभी तो ये जो जॉब है ये अपनी मतलब इसमें रा, रात का कुछ नहीं होता टैक्सेशन हम्म,
रात का मैं नहीं कह रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ कि हर हर चीज़ कंफर्ट के अनुसार ही हो, ऐसा तो नहीं होता ना।
नहीं ऐसा नहीं होता सर।
तो ये आप क्यों कह रही हैं कि कंफर्ट जोन से मैं बाहर नहीं निकल रही? बात समझ रही हैं आप?
ठीक है
ये मत दर्शाइए ना कि मुझे एक आराम तलबी की आदत पड़ी हुई है और मैं इस कुर्सी को छोड़ना नहीं चाह रही हूँ, बस इससे बढ़िया कुर्सी मिले तो उस पर जाके बैठ जाऊंगी, ऐसा नहीं करना है।
ओके ठीक है सर।
फिर ये जो आपने समझा ही कि जो इकोनॉमी से जुड़े हुए सेस चार्ज और टैक्स वाला मामला था, इसको थोड़ा सा और पॉलिश कर लीजिए, ब्रशअप कर लीजिए।
जी सर।
राजस्थान वैसे बाय बाई एंड लार्ज आपका तैयार ही है, कोई ज़्यादा चिंता की ज़रूरत नहीं है, हमें चिंता नज़र नहीं आ रही है। व्यक्तित्व में कहीं से कोई परेशानी है नहीं और बदलाव की ज़रूरत नहीं है। आप जैसी हैं वैसे ही जाइएगा इंटरव्यू देने। तो हाँ वो तो आप देख लीजिए, आपको साड़ी पहनने की आदत होगी तो कोई ज़्यादा कैरी करना मुश्किल नहीं होता है ना साड़ी, हाँ तो फिर ठीक है, आप देख लीजिएगा।
सर साड़ी पहनूंगी। हाँ है। नहीं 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 होता।
ऐसे भी आप कंफर्टेबल लग रही हैं, अच्छा ड्रेस है, फॉर्मल ड्रेस, उसमें कहीं से कोई दिक्कत नहीं है। बीच में एक आध बार कभी लगा, देखिए ये गलती नहीं है ना ही अकवर्ड लगा कुछ, लेकिन थोड़ा सा और बेहतर हो जाए, एक नंबर पचहत्तर की जगह पे छिहत्तर आ जाए तो बीच में जैसे जिन प्रश्नों को आप समझ जा रही हैं कि क्वेश्चन का इंटेंशन शायद यही होने वाला है, तो आप बीच में ही बोल दे रही हैं प्रश्न पूरा होने से पहले कि मैं समझ गई, मैं बता रही हूँ इस भाव से।
जी सर। ओके सर.
तो बेशक आप क्वेश्चन समझ जाएं, लेकिन उसको क्वेश्चन पूरा करने के लिए वक्त दीजिए।
Okay sir.
इससे थोड़ी सी लिसनिंग एबिलिटी जज होती है, ठीक है ना।
जी सर. जी।
और जो ये जेंडर गैप इंडेक्स था, मैंने तो जाते जाते इसलिए पूछ लिया क्योंकि मैं देखना चाह रहा था कि आप उस जॉब में रहते हुए कितनी पढ़ाई लिखाई कर पा रही हैं, तो थोड़ा सा न्यूज़पेपर और करंट से भी अपडेट रहिएगा।
जी सर.
तो न्यूज़पेपर करंट से अपडेट रहना है, अपने इकोनॉमी वाला पोर्शन देख लेना है, साइंस के लिए सॉरी तैयार करना है और <laughs> एकदम आराम से जाके आराम की मुद्रा में इंटरव्यू देना है।
Thank you sir.